नमस्कार आप सभी का एगेंस्ट क्रप्शन के इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आज हम लोग जानेंगे सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत अपने विधान सभा छेतर में विधायक द्वारा विकास निधी से संबंधित सूचना किस प्रकार प्राप्ट करेंगे इसके बारे में जानकारी प्राप्ट करेंगे जो इस चैनल से पहली बार जुरूए हुए है वो अबस सब्सक्राइब कर लें तथा आल पर क्लिक कर दें एवं उप्योगी लगे तो एक दूसरे ग्रूप में अबस सेयर करें वाटस अप, इंस्टाग्राम, फेस्बुक जि इस भी माध्यम से हो अबस सेयर करें, जिससे कि हर भारते को इसकी जानकारी हो सके तथा एक लाइक अबस कर देंगे, तो चलिए हम लोग जानेंगे आल विधान सवार छेत्र से संबंधित, विधायक के द्वारा विकास निधी पर किये गए कार्ज की जानकारी कैसे प्रपत्र को ताका तो फर्म बर लेंगे या टाइप करा लेंगे या सादे कागज पर भी इस तरह सूचना मांग सकते हैं, सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तथ प्रपत्र को सेवा में लोग सूचना पता दिकारी विधान सवा भवन का कारियाल है, अपने अपने राज का नाम यहां लिख देंगे, राजधानी का नाम लिख देंगे, मैं बिहाराज से संबंदित हूँ, इसलिए बिहाराज का यहां लिखा हूँ, पटना, आवेदक अपना नाम पुरा पता लिखेंगे, पिनकार्ट साहित, मांगी गई सूचना, आर्टी आई एक 2005 के तहत नि लिखी, जानकारी सो समय चाहता हूँ, पहला, अपने-अपने विधान सबाद च्चेत्र का नाम लिखेंगे, जिस भी विधान सबाद च्चेत्र से संबंदित आप सूचना चाहते हैं, तो मैंने आलमनगर विधान सबाद च्चेत्र के अंतरगत भर्स 2015 से 2022 आपको जिस भी बर्स से यहां समंदित सूचना चाहिए उस बर्स का नाम लिखेंगे के दोरान इस निर्वाचन छेतर के विधायक द्वारा विकास निथी से कराएगे सभी कारियों से समंदित निम्खित विब्रन दें को में कारिका नाम, को में कारिका संचिप्त विब्रन गोव में कार्ज के लिए सुकिर्थ रासी गोव में सुकिर्थ होने की तिथी अंगोव में कार्ज कराने वाले एजंसी का नाम चोव में कार्ज के लिए ठेका किस तर पर दिया गया है चोव में कितनी रासी का भुकतान किया जा चुका है जो में कार्ज के रेखाचित्र की प्रमानित परती दी जाए आप लोगों को भी इसी प्रकार पाइंट टू पाइंट अपने कार्ज से संबंदित इस तरह आप पूछ सकते हैं इसमें आप जो भी जानकारी और लेना चाहते हैं वो भी जोड सकते हैं दूसरा उप्रोक परियोजना में अब तक कितने के लिए और कुल कितनी रासी स्वकिर्ट की जा चुकी है इस तरह भी आप पूछ सकते हैं और भी कोई आपको जानकारी चाहिए वो तिन नमबर में देखे आप उसमें पूछ सकते हैं चार में RTI सुल्क के बारे में चानकारी देंगे या जो BPL धारी हैं जो गरीवी रेखा से नीचे वाले हैं वो अपना रासन कार्ट लगा देंगे तो उन्हें इनी सुल्क सुचना दी जाएगी जो BPL धारी नहीं है उन्हें 10 रुपे का भारती पुष्टल ओर या नन जिडिस्यल स्टांप या बैंक ड्राप्ट कुछ भी जो भी आप सुल्क के रूप में देना चाते हैं उसके बारे में लिखेंगे मैंने यहां 10 रुपे का भारती पुष्टल देना जा रहा हूँ तो इसके लिए मैं 10 रुपे का भारती पुष्टल ओरर रसीद संख्या पुष्टल ओर में रसीद संख्या होता इसमें नंबर दे देंगे से दे रहा हूँ, अपना हस्ताक्षर, मुबाइल नंबर पुरा पता दे सकते हैं, अस्थान जहां आप रहते हैं, जहां से आप RTI लगा रहे हैं, उस अस्थान का नाम दे देंगे और तिथी दे देंगे, इस प्रकार आप अपने विधानसवाद छेतर से संबंधित, विकास निदी पर कि एक खर्ज की जानकारी, अवस्थ से प्राप्ट करें, जिससे की अपने अपने छेतर के विधायक पर भी कुछ कारी क किया निरक्षन या ठीक दंग से कारी करने पर वो भी जाग रूप धर हैं, उनको भी जानकारी हो कि हमारे छेतर में ठीक धंग से काम हो रह नहीं इसलिए हम सभी को इस पर भी RTI अवस्ट लगा कर सूचना मांग सकते हैं जैहिन